हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रदीप और एक नए वीडियो के साथ आज उपस्थित है ahuja का 1300 वाट speaker लेकर के। और इस speaker का क्या price होने वाला है और इस speaker का क्या स्पेसिफिकेशन होगा आगे बताएंगे फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लंबा ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो लीजिए गाइस, देख लीजिए ahuja का speaker, देख सकते हैं काफ़ी हेवी लुक में आपको देखने के लिए मिलेगा। देख सकते हैं 18 इंची का speaker है। इस speaker में आपको एलन की नट बोल्ट टाइट करने के लिए होल्स दिया हुआ है, देख सकते हैं चारों बगल से। इस speaker में आपको पर्दा काफ़ी हेवी क्वालिटी का आपको देखने के लिए मिलेगा इस speaker में, देख सकते हैं। और इधर आप देख सकते हैं इसमें 3 लेयर का आपको इसमें एक्समस दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको इसमें पंच देखने के लिए मिलेगा इस speaker में। और इधर आप देख सकते हैं इसका डस्ट कैप मशीन शील्ड आपको देखने के लिए मिलेगा। और इस speaker में आपको 5 इंची का वॉइस कॉइल देखने के लिए मिलेगा, देख सकते हैं। और इधर नीचे साइड में देख सकते हैं इसका लीड वायर कवर शील्ड आपको देखने के लिए मिलेगा, ताकि पंच में यह कटे नहीं। और इधर आप देख सकते हैं ahuja का ब्रांडिंग आपको देखने के लिए मिलेगा, देख सकते हैं सबसे पहले। और नीचे में आपको देखने के लिए मिलेगा इसका मॉडल नंबर L18-SW1300X, देख सकते हैं इस speaker का। और इस speaker आपको 1300 वाट का 8 ओम्स में आपको देखने के लिए मिलेगा। इसी का दूसरा वर्जन मिलता है 1300X में, उसका नेक्स्ट आपको दिखाएंगे। इधर आप देख सकते हैं होल्स, जो कि चारों बगल से इसका एयर निकलने के लिए दिया गया है इस speaker में। बीच में आपको जाली देखने के लिए मिलेगा, देख सकते हैं, जो कि डस्ट अंदर नहीं जाए इसलिए दिया हुआ है, देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको लिए चलते हैं स्पाइडर की ओर। और इस speaker में आपको देख सकते हैं डबल लेयर का स्पाइडर आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर स्पाइडर पहले से दिया हुआ है और ठीक उसके ऊपर में भी स्पाइडर आपको देखने के लिए मिलेगा सिलिकॉन का, काफ़ी हेवी आपको देखने के लिए मिलेगा इसका। और इस speaker का देख सकते हैं इसका ग्लू कितने अच्छे से इसमें चिपकाया गया है, ताकि कितनों वाइब्रेशन में यह अपना जगह छोड़े नहीं। और इसका पर्दा देख सकते हैं अंदर की ओर काफ़ी हेवी क्वालिटी का यूज किया गया है, देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको लिए चलते हैं मैग्नेट की ओर, आपको दिखाते हैं इसका मैग्नेट। तो इसका मैग्नेट देख सकते हैं, इस speaker का मैग्नेट 4 कट में बनाया गया है, 4 पीस में, देख सकते हैं। इस speaker का आपका चेचिस देख सकते हैं, काफ़ी हेवी क्वालिटी का यूज किया गया है, देख सकते हैं। और इस speaker में आपको सबसे पहले इधर देख सकते हैं प्लस और माइनस का टर्मिनल आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफ़ी बेहतरीन दिया गया है ahuja कंपनी ने। और इधर ऊपर में एक स्टिकर देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको लिए चलते हैं इसका स्पेसिफिकेशन की ओर और आपको दिखाते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, देख लीजिए इसका पावर रेटिंग देख सकते हैं, तेरह सौ आर एम एस में आपको देखने के लिए मिलेगा इस speaker और छब्बीस सौ वाट प्रोग्राम पावर आपको देखने के लिए मिलेगा, देख सकते हैं। और इस speaker का सेंसिटिविटी संतानवे डी बी दिया गया है, देख सकते हैं। और मैग्नेट वेट वही लगभग साढ़े पाँच के जी के आसपास आपको देखने के लिए मिलेगा इस speaker का, जो कि फोर कट में दिया गया है। इस speaker में आपको वॉइस कॉइल पाँच इंच का देखने के लिए मिलेगा और इस speaker का नेट वेट अठारह के जी के आसपास आपको देखने के लिए मिलेगा, देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको लिए चलते हैं speaker की ओर, आपको दिखाते हैं। इस speaker का अप्रॉक्स price आपको मार्केट में इक्कीस हज़ार के आसपास आपको देखने के लिए मिलेगा। रेट मार्केट के अनुसार कम या ज़्यादा हो सकता है फ्रेंड्स। और इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ भी जानकारी मिला होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, नमस्कार।